हेलो काईजी नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे गंजापन के बारे में बाल जढने के समस्थ्या जिसको होती है उनको बहुत प्रसान करती है और चिंटा की भिसह बन जाती है और यह डर लगा रहता है कि कई हम किसी दिन इन जढते बालों को वजह से गंजे ना हो जाए पहले गंजापन बुड़े होनी के निसानी मानी जाता था लेकिन आज कलिए यह समस्या इवा वास्ता में भी देखी जाने लगी है यह परसानी खराब जीवन सेली पोस्तक्त्व के कमी और तनाव के वज़ा से देखने को मिलती है यह समस्या पोस्तों में बहुत आम होती ह इनके साथ भी अब महिलाओं में भी यह परसानी देखी जाने लगी है जो एक सरमादगी के कारणा बंद की है लेकिन हेर टांसपर्लाइटमेंट के अलावा आप घर में मौझूद सामगरियों से भी अपने गंजापन को समस्याव को रोक सकते हैं तो आज हम आपको कुछ गहरेलू उपाई बाताने वाले हैं जिनके इस्तिमाल से आप गंजापन के परसानी के इलाज कर पाएंगे दोस्तों अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किये तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आज टिप्स नमर वान मेहदी मेहदी को पत्तों को सरसो के तिल में उबाल ले और इसे ठंडा कर ले इसे सीर के मालिस करें और उस पर लगाए आपके गंजापन बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएगा टिप्स नमर ठर्ड आवला आवला में बीटा में सी अच्छे मात्राम होता है जिससे बाल तेजी से बढ़ते हैं आवला का पेस्ट मनाकल इसमें निम्बू का रस्म लाए और इसे नीमित रुप से एसकल्प पर लगा कर छोड़ दे कुछी दिन में आपके बाल जढ़ना बंद हो जाएगे और आपका बाल लंबा और घाना भी हो जाएगा टिप्स नमर फोर्त मेथी मेथी से बालों का बनाने वाले हार्मो जरूर कर ले इससे आपको बालों का जढ़ना बंद हो जाएगा और आपका बाल तेजी से बढ़ेगा और डेंडरा भी खतम हो जाएगा दोस्ते में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें कि एकदम यह घरेलू और हर्बर होता है जिसका किसी परकार साइडिक नहीं होता है यह अपना करें आप लोगों को बताया जाता है जिसके आप लोगों 100% रिजाड़ होता है